हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं रोहित कुमार आप सबका अपने YouTube channel world of biology में फिर से एक बार स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोग हमारे पिछले वीडियो को जितना लाइक व्यूज़ मिला, उसके बाद उसी जोश से मैं फिर से आपके लिए उसी वीडियो का सेकेंड पार्ट लेके आया हूँ। आज फिर से हमारा टॉपिक क्या है? Syllabus discussion. आज फिर से हम इसी पार्ट पे बात करेंगे जो लास्ट क्लास में मैंने life process, control and coordination और रिप्रोडक्शन पे बातें कर ली थी। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो हमारा जो सीबीएसई के बोर्ड के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो दो चैप्टर और रह गया है, that is genetics और आवर इन्वायरमेंट, इस पे हम लोग बात करेंगे। देखिए, आपको life process, control and coordination and reproduction, ये तीन चैप्टर का हमने आपको जो कंटेंट दिया है, सिलेबस जो फुल्ली बेस्ड एनसीईआरटी बेस्ड है। इस सिलेबस की आ, जो भी है मैंने प्रीवियस वीडियो में सारे कुछ बता रखा है, तो अगर आप तक आ, अगर अभी तक आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अभी जा कर के उस वीडियो को देखिए और उस वीडियो का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में प्रेजेंट होगा। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए जो इस बार बोर्ड के एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो मैं अक्सर यही बातें कहता हूँ कि पास तो सारे लोग कर जाएंगे, पास तो सारे लोग कर जाएंगे, लेकिन किन्हीं का 59% होगा तो किन्हीं का 99% होगा। अब डिपेंड करता है आप पर कि आप 59% वाले ग्रुप में आने वाले हैं या 79 वाले या 99 वाले। तो मेहनत से पीछे नहीं हटना है साथियों, और मेहनत जम के करना है। जितना मेहनत कीजिएगा और बस एक ही चीज़ को फॉलो करना है, that is NCERT. NCERT को जितने अच्छे से फॉलो कीजिएगा उतना आपका बेटर होगा। एनसीईआरटी का पढ़ने का तरीका, टाइम टेबल क्या होगा और सीबीएसई के एग्जाम में एबव 95% कैसे लाएं, कैसे इस टाइम एग्जाम के पिक आवर में, पिक टाइम पे हम लोग कैसे डिप्रेशन से बचे, ये सारा कुछ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में लाने वाले हैं, जिसका ऑलरेडी रिकॉर्डिंग हो चुका है और बहुत जल्द ही अपलोड होने वाला है। तो आज के वीडियो में को हम लोग शुरू करते हैं बिना किसी देर किए हुए। सो, हमारा वीडियो है आज का जो life process, control and coordination and reproduction, इस पे हम लोगों ने सारी कुछ बातें कर ली थी। अब वापस से हम लोग जेनेटिक्स पे आते हैं जो कि हमारा फोर्थ चैप्टर है। और इसमें देखिए genetics and evolution, genetics and evolution भी है। तो जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन में हम लोग इवोल्यूशन पार्ट्स को सीबीएसई ने क्या किया है, बच्चों के सिलेबस से हटा दिया है। तो सिर्फ जेनेटिक्स में बचा है, जेनेटिक्स में सिर्फ सिलेक्टेड चीज़ है। इधर कंसंट्रेट कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा। देखिए, सबसे पहले जेनेटिक्स की बात अगर हम लोग करते हैं तो जेनेटिक्स में सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे, इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर मेंडेलियन जेनेटिक्स देखेंगे, फिर मेंडेलियन जेनेटिक्स के बाद लॉ ऑफ जेनेटिक्स देखेंगे, लॉ ऑफ जेनेटिक्स देखने के बाद हम लोग फिनोटाइप देखेंगे, हम लोग जीनोटाइप देखेंगे, फिर हम लोग सेक्स डिटर्मिनेशन देखेंगे, फिर हम लोग ब्लड ग्रुप देखेंगे। तो इतनी सारी चीज़ों को हम लोग आसानी से आसान भाषा में कंटिन्यू करेंगे। और देखिए ये क्या है, मैं मैं बार बार बोलता हूँ कि किसी युद्ध पे जाने से पहले आप अपनी तैयारी कैसे करोगे। तो युद्ध पे जाने से पहले हम लोग देखते हैं कि हमारे पास कितने वेपन्स हैं, किस हथियार का कब यूज़ करना है, कहाँ यूज़ करना है। उसके लिए हमें पहले हथियार के बारे में जान लेना है कि कौन सा हथियार क्या काम करता है और किस हथियार से कितने क्वेश्चंस का क्या होगा, हम लोग नरसंहार कर सकते हैं, कितने क्वेश्चंस को मार गिरा सकते हैं। तो सबसे पहले जेनेटिक्स में हम लोगों ने इंट्रोडक्शन करेंगे, फिर मेंडेलियन जेनेटिक्स करेंगे, फिर लॉ ऑफ जेनेटिक्स करेंगे, फिर फिनोटाइप करेंगे, फिर जीनोटाइप करेंगे, फिर सेक्सुअल सेक्स डिटर्मिनेशन करेंगे एंड फिर ब्लड ग्रुप करेंगे। एंड I think देखिए दिस पार्ट ब्लड ग्रुप वाले पार्ट से मेंशन कीजिएगा, मैंने एक क्वेश्चन लास्ट क्लास में भी बताया था, आज भी मैं अगर वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा है तो हमारा उस वीडियो का जो लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जा करके अभी के अभी उस वीडियो को देखिए। सो, देखिए ब्लड ग्रुप वाले पोर्शन से भी एक क्वेश्चन सीबीएसई गारंटीड इस बार भी पूछेगी। सो, इस पोर्शन पर भी हमें फोकस करना है, सबसे इजी है जेनेटिक्स। इसके बाद देखिए इंट्रोडक्शन में हम लोग मेनली डिस्कशन क्या करेंगे। इंट्रोडक्शन में हम लोग मेनली डिस्कशन करने वाले हैं कि what is genetics, genetics होता क्या है, हेरिडिटी क्या है, ठीक है, कैसे कैरेक्टर पेरेंट्स से उसके ऑफ स्प्रिंग में कैसे कैरेक्टर ट्रांसफर होते हैं, ये सारा चीज़ हम लोग इसमें देखने वाले हैं। किसमें? जेनेटिक्स में देखने वाले हैं। तो नेक्स्ट है मेंडेलियन लॉ। देखिए मेंडल्स फादर ऑफ जेनेटिक्स उनको बोला जाता है, जिन्होंने actually he is the professionally father of a church. Father of genetics तो हम लोग बोल दिए, लेकिन वो क्या थे, किसी चर्च के फादर थे और वो उनको बायोलॉजी से कोई मतलब नहीं था। उनको जीव जो जगत है, बायोलॉजी वर्ल्ड है, इस बायोलॉजी वर्ल्ड से संजोग से देखिए biology world also the name of our channel, तो बायोलॉजी वर्ल्ड से बिल्कुल भी उनको मतलब नहीं था। वो एक प्रोबेबिलिटी स्टैटिक्स के मास्टरमाइंड आदमी थे और उसी स्टैटिक्स की वजह से उन्होंने इस जेनेटिक्स का, जेनेटिक्स में एंट्री लिए और उन्होंने अपना जो मॉडल प्लांट चूज किया था that is a pea plant and that is botanical name is Pisum sativum. तो मेंडेलियन जेनेटिक्स में क्या बताया गया कि देखिए जेनेटिक्स का तीन पार्ट होता है। हम लोग ऐसे जेनेटिक्स को तीन पार्ट में अपर क्लासेस में पढ़ते हैं। First part is the Mendelian genetics, pre Mendelian genetics, second is the mid Mendelian genetics and third one is the post Mendelian genetics. Mid Mendelian genetics को मेंडेलियन जेनेटिक्स भी कहते हैं और हमारे हाई स्कूल्स में प्लस टू तक में हम लोग मेंडेलियन जेनेटिक्स की ही बात करते हैं। और मेंडेलियन जेनेटिक्स में फिनोटाइप क्या है, जीनोटाइप क्या है, मेंडल्स के क्या क्या लॉ है, that is the law of genetics, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, ये सारा कुछ हम लोग वन बाय वन करने वाले हैं, ठीक है। फिर फिनोटिपिक देखेंगे, phenotypic is the morphological character. Phenotypic क्या है? मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर है, जो कैरेक्टर हमें दिख रहा है, जो कैरेक्टर हमें दिख रहा है that is the फिनोटिपिक कैरेक्टर, उसके बाद हम लोग जीनोटिपिक कैरेक्टर की बात करेंगे। जीनोटिपिक कैरेक्टर में हम लोग बात करेंगे कि अगर कोई कैरेक्टर दिख रहा है, जैसे गुलाब, आप गुलाब देख रहे हैं तो गुलाब के बारे में क्या कहिए, सर ये गुलाब रेड है, सर ये गुलाब वाइट है। तो वाइट है, रेड है, these are the external features. ये सब हमें बाहर से दिख रहा है। ये फीचर्स क्या कर रहा है, बाहर से दिख रहा है। तो बाहर से दिख रहा है तो देखते के साथ तो हम लोग आइडेंटिफाई कर लिए कि सर इसका रंग लाल है, इसमें चार पत्ते हैं, एक लंबा स्टॉक है, सारा कुछ हम लोग डिस्टिंग्विश कर लिए। लेकिन वो लाल क्यों है, या वो ग्रीन क्यों है, या वो येलो क्यों है, तो रोज़ भी अलग अलग वेराइटीज़ के हैं, लेकिन वो क्यों है, तो वो सारे कैरेक्टर हम लोग जीनोटिपिक में पढ़ेंगे। फिर सेक्स डिटर्मिनेशन करेंगे। सेक्स डिटर्मिनेशन में हम लोग कोशिश करेंगे जानने का कि सेक्स डिटर्मिनेशन होता क्या है, ये क्यों किया जाता है, क्या ये भारत में लीगल है या इलीगल है, सेक्स डिटर्मिनेशन में कैसे, how can we identify the sex of upcoming child या अपकमिंग जो जनरेशन है या जो फिटस मदर के यूट्रस में पल बढ़ रहा है उसके uh, जो सेक्स है कि वो मेल है या फीमेल है, उसको हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। देखिए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ नहीं होता है, हम लोग बोल देते हैं कि चलो ऐसा होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। बस कह सकते हैं कि जस्ट प्रिडिक्शन होता है सेक्स डिटर्मिनेशन में। And blood group, blood group में जैसे कि हमें पता है जो ब्लड ग्रुप है, A blood group, B blood group, A B blood group, O group, उसी में पॉजिटिव अगर आर एच एंटीजन किसी पे प्रेजेंट है, आर जो रिसस मंकी में पाया जाता है तो वो प्रेजेंट है तो पॉजिटिव ब्लड ग्रुप हो जाएगा, एब्सेंट है तो निगेटिव ब्लड ग्रुप हो जाएगा, रिसस फैक्टर जिसे हम लोग बोलते हैं, आर एच फैक्टर जिसे हम लोग बोलते हैं। तो ये सारा कुछ हम लोग जेनेटिक्स में वन बाय वन करने वाले हैं, ठीक है, जिसके वीडियोस अपकमिंग डेज में automatically uploaded to our YouTube channel and our YouTube channel name is world of biology. तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को बताइए और लाइक करने में तनिक भी कोताही मत कीजिए, कंटिन्यू लाइक करते रहिए। सो, इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है हमारा our environment. Our environment में हम लोग जो करने वाले हैं, इधर ध्यान दीजिएगा, our environment में हम लोग जो करने वाले हैं इकोसिस्टम। यहाँ पे हम लोग जो सबसे फर्स्ट पार्ट करने वाले हैं इकोसिस्टम करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग करने वाले हैं food chain and web, second topic होगा हमारा। फिर होगा हमारा गार्बेज। इसी गार्बेज में हम लोग how can we maintain our garbage, या जैसे एक सिंपल uh, भाषा में हम लोग कहते हैं वेस्ट मैनेजमेंट, कैसे हम लोग वेस्ट को मैनेज करेंगे उसके बारे में इस, इस टॉपिक में पढ़ेंगे। फिर ओजोन डिप्लीटेशन पढ़ेंगे। ओजोन डिप्लीटेशन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, ओजोन डिप्लीटेशन में हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे ओ थ्री लेयर जो हमारे एटमॉस्फेयर में जो लेयर है, ओजोन लेयर है, उनमें कैसे हमारे गार्बेज प्रोडक्शन की वजह से हम जितने कूड़ा करकट प्रोड्यूस कर रहे हैं उस कूड़े करकट की वजह से, यूवी रेस की वजह से, इनकी वजह से उसमें जो डिप्लीटेशन हो रहा है, that is holes हो रहे हैं, उन होल से जो किरणें आ रही हैं that is not safe for our body. हमें स्किन कैंसर हो सकता है, हमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ये सारा कुछ हम लोग ओजोन में बात करेंगे। फिर है biodegradable waste management. Biodegradable waste क्या होता है? That type of waste which can be rotten by the organic forms. Organic forms मतलब क्या? ऑर्गेनिक मैटर के देने के बाद वो वेस्ट ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? डिग्रेडेड हो जाएगा, सड़ सकता है। अगर सड़ गया तो वो बायोडिग्रेडेबल, अगर नहीं सड़ा तो नॉन बायोडिग्रेडेबल। सड़ गया तो सड़ने में बहुत कम टाइम लगेगा। जैसे घर में हम लोग किचन में क्या आलू का छिलका, प्याज का छिलका, गोभी का पत्ता उत्ता, उसके बाद फूल गोभी का छिलका, ये सारा कुछ हम लोग जो है सब कुछ बायोडिग्रेडेबल वेस्ट में आएगा। लेकिन पॉलीइथीन, ठीक है, पॉलीइथीन हो गया, या मान लीजिए रबड़ हो गया, या ग्लास हो गया, ग्लास का अगर सामान हम लोग यूज़ करते हैं वो टूट गया, तो all these are the recyclable, वो सब रिसाइकल हो जाएगा। इसी पार्ट में, इसी चैप्टर में हम लोग थ्री आर के बारे में, जब हम लोग गार्बेज मैनेजमेंट पढ़ेंगे तो उसी में हम लोग थ्री आर के बारे में पढ़ेंगे, that is reduce, recycle and reuse. कैसे हम लोग को रिड्यूस करना चाहिए, कैसे हम लोग को रिसाइकल करके फिर से उस प्रोडक्ट को यूज़ करना चाहिए, फिर से मेरे यूज़ में जाना चाहिए, वो सारा कुछ हम लोग इस चैप्टर में देखने वाले हैं वन बाय वन, ठीक है। तो अगर आपको इस पार्ट में अगर दिक्कत हो रही है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और हाँ, इसी डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस तीनों का डिस्क्रिप्शन डाल रखा है, life process, control and coordination and reproduction का। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है उस वीडियो को तो प्लीज़ हमारे चैनल को पे उस लिंक पे क्लिक करके चैनल पे डायरेक्ट जाइए और जा करके वहाँ से आप इस वीडियो को कंप्लीट देख सकते हैं। देखने के बाद आप फर्दर इस part-2 को, that is in part of one, part one के रूप में वो अवेलेबल होगा और ये part-2 के फॉर्म में हमारा वीडियो अपलोड हो रहा है। तो इस पर हम लोग बात करेंगे। ये दो चैप्टर के बारे में हम लोगों ने मेनली इसमें बात की है, ठीक है। इंट्रोडक्शन, जेनेटिक्स में हमने इंट्रोडक्शन किया, मेंडेलियन जेनेटिक्स किया, लॉ ऑफ जेनेटिक्स किया, फिनोटाइप किया, जीनोटाइप किया, और उसके बाद हमने सेक्सुअल डिटर्मिनेशन किया और ब्लड ग्रुप किया, ओके। इसके बाद हम लोगों ने इकोसिस्टम किया, फूड चेन किया, फूड वेब किया। What is food chain? देखिए फूड चेन और फूड वेब के बीच में देखिए सीबीएसई का ही हम लोग कह सकते हैं कि this chapter is very important. जो our environment है, our environment is the favourite chapter of CBSE. तीन चैप्टर जो लास्ट का है, reproduction, genetics and our environment. पता नहीं क्यों सीबीएसई को इससे प्यार है, कैसे? तो रिप्रोडक्शन से भी बहुत सारा क्वेश्चन सीबीएसई अक्सर डालता है, जो कि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अगर अभी तक देखिए इसमें मैंने कुछ क्वेश्चन सजेस्ट किए हैं, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो फिर से मैं अपनी बातों को दोहराता हूँ, फिर से हमारे चैनल के लिंक पर जाइए और वहाँ पे जो वीडियो अवेलेबल है इसके वो देख करके फिर से आइए। अप्रॉक्स आप लोगों ने अच्छे अच्छे कमेंट भी किए हैं और उसके साथ साथ हमारे चैनल का व्यूज़ भी बढ़ रहा है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपकमिंग वीडियोस के लिए स्टे ट्यून रहिए हमारे साथ। तो जेनेटिक्स, रिप्रोडक्शन और our environment, ये चैप्टर जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ देखिए, मैं सभी चैप्टर्स के फर्दर वीडियोस में सभी चैप्टर्स के मैं शॉर्ट फॉर्म्स लाऊंगा, जिनमें मैं बताऊंगा माइंड मैप के रूप में कि, कि कौन-कौन से पार्ट को कैसे कैसे पढ़े, जिससे इस चैप्टर बायोलॉजी पार्ट में हमारा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस वीडियो में, इस वीडियो में हम लोगों ने आपको सिंपली सिलेबस बताने की कोशिश की और सिलेबस में, सिलेबस में हम लोग, आ, सिलेबस में हम लोग क्या करेंगे कि पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे, पूरा का पूरा डिस्कशन कर किए, जिसमें हम लोगों ने ये पूरा चार पांच पार्ट पार्ट में ये पूरा अवेलेबल है, इसे आप जा करके देखिए और please like share and subscribe कीजिए हमारे चैनल को। सो, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.